चले आज हम देखते हैं किस तरह से हम किसी भी block level element के एक बैगरांड मेत में मेज लगा सकते हैं और फरेंटके Tax KA spare के साथ लगा सकते हैं यहां से हम जाते हैं फाईल में और यहां से हम अपन फॉल्ड़ करते हैं और अपना फोल्डर यहां से उपन कर लेते हैं जिसका नाम है जा कॉमेंट्स में गए और CSS के फाइरवाल 29 के नाम से फोल्डर है इसपे क्लिक तरेंगे कंट्रोल एंड करके एक न्यू फाइल लेंगे कि सेव करेंगे उसका नाम हम रख रहे हैं ब्लॉक इमेज इन ब्लॉक.html इसके अंदर शिफ्ट के साथ बड़न दबाएंगे कुछ लॉक इन इमेज और यहां पर आके एक डिव ब्लॉक लेवल ऐलिमेंट बनाएंगे उसके अंदर एक इसके अंदर एक टेक्स्ट लिख लेते हैं च्वन के उपर उसकी एक लास बना लेते हैं हीरो टेक्स्ट के नाम से कि अश्में लिख लेते हैं कि सब्सक्राइब अब हम इसको वैब ब्राउजर पर देखते हैं तो इस तरह आ रहा है अब इसकी करेंगे css कंट्रोल एंड करेंगे नीओ करेंगे सेफ करेंगे और इसका नाम रख लेते हैं इस इमेज स्टाइल डॉट सी एसस इस इस फाइल को लिंक करेंगे लिंक इमेज स्टाइल डॉट सी एसस क्लिक करेंगे यहां पर क्लास डिफाइन करेंगे हीरो के नाम से हीरो टेक्स के नाम से एक और क्लास डिफाइन करेंगे इसके बाद ब्राउजर पहेंगे रीफ्रेश यहां पर जाके इसकी विट बताएंगे ब्लॉक की जिसमें इमेज लगाना है हैं 100% हाइड बताएंगे 400 पिक्जल्स और मजीद हम इसके अंदर इमेज जो लगाना चाह रहे हैं उसके लिए प्रॉपर्टी यूज करेंगे बैग्राउंड दैश इमेज यूरल लिखेंगे आगे सिंगल कोर्स लगाएंगे अब जो इमेज यहां लगाना है वो इमेज पहले उस फोल्डर में कॉपी करना है जिसमें यह दोनों फाइल सेव हैं वह फोल्डर कैसे खुलेंगे राइट बटन दबाएंगे और करेंगे रिवील इन पाइल एक्स्ट्रोरर के फोल्डर हमारे सामने खुल जाएगा यहां पर फॉट्टू पैस्ट करना है जहां से क् प्लिक किया डाकॉमेंट्स में गए लेटेस्ट के फोल्डर में गए और वहां पर मेरे पास कुछ फैटाउस रखेंगे तो यह देखिए सारे काफी सारे फॉट्टो हैं जो हमारे पास आ रहे हैं इन में से जो फॉट्टो मैं लगाना चाहरा हूं लट्स अपॉज प्लिक किया यह फॉट्टो चंट्रोल च और इसको लाके इस फोल्डर में क्या किया मैंने चंट्रोल वी प्रेस्ट हो गया यह फॉट्टो आ गया इस फॉट्टो को एफट्व दबा के रिनेम किया इसका नाम मैंने रखा इमजी 01 इसका टाइप डोट जैपिजी है अगर कि आपको नजर ना आए वियू में जाएंगे और फाइल नेम एक्स्टेंशन पर जैसे क्लिक करेंगे आपको हर फाइल की टाइप और उसकी एक्स्टेंशन अजर आईगा अब जैसी यह नाव आपने यह रखा विजियल कोड में आ जाएं यह जो आपने खाली छोड़ा था जैसे यहां आप आई दवाएंगे तो देखें उसका दाम आपको यहां पर दिख जाएगा नहीं तो आप टाइप कर लीजेगा सेफ करेंगे अब इदर आजाएं अब जाके देखेंगे आप उसके अंदर तो देखें तस्वीर इसके नदर आ गई अब तस्वीर जो हमने बनाया है 400 वाला इससे बढ़ी है तुम तत्स्वीर को एड़ेस्ट कैसे करेंगे देखे तस्वीर को उपर कर सकते हैं टॉप सेंटर में कर सकते हैं बॉटम में कर सकते हैं लेफ्ट पे कर सकते हैं राइट पे कर सकते हैं सेंटर में कर सकते हैं इस चीज को करने के लिए जो हम बॉटन सेंटर करने के लिए दूसरा बिलाओ के वहां से भी मैंने सेंटर करते हैं रिफ्रिश किया तो यह देखें पिक्चर का लेफ्ट राइट और टॉप बॉटन से दोनों साइट का सेंटर आगे अब अगर मुझे लग रहा है कि यह सही है तो ठीक है यहां मैं चारा हूँ नहीं यार यह थोड़ा सेंटर में तो आगया लेकिन यह थोड़ा सा और पीछे आजाए यहां पर तो ऐसा करने के लिए लेफ्ट साइट के मार्जन को कम करेंगे तो यहां लेफ्ट से जाके हम इसको 20 पिक्जल की एक वैल्यू पास करते हैं सेंटर के बजाए तो 20 पिक्जल वो वहाँ से निकल के आ रहा है तो हम इसको यहाँ पे माइनस 60 पिक्जल की वैल्यू पास करते हैं रीफ्रिश करते हैं और कम कर देते हैं 80 पिक्जल की वैल्यू पास करते हैं और कर देते हैं 140 पिक्जल की वैल्यू पास करते हैं तो ये देखें इस तरह से आपका सारा मामला सेट हो गया अब आप ये टेक्स सेंटर में लाना चाहते हैं कैसे लाएंगे इसी को डिस्प्ले प्रॉपरटी को चेंज करेंगे और वैल्यू करदेंगे इसी पर जैसी अंदर जो टेक्सट है यह वाली लास पिर यहां इन आइटम करेंगे यहां से और उसकी वैल्यू भी कर देंगे सेंटर तो देखेंगे सेंटर में विलकुल आज चुका है अब उसके बाद इसके फॉंट की लास के अंदर जाके पॉंट-काम लीख हुर और इसमें लएफान लेखें है तो है तो फिर यहां से ये आजब़ाद साइब हुए को यूज करेंगे इस से इसका साइस तो besar spin कर देते हैं तो और की प्रॉपरटी को यूज करेंगे जिससे का अब हमने टेक्स के पीछ देना है शडin शड देने के लिए हम यूज करेंगे étaient इसमें पहला आपाएंगे कि डाल्प स्टा लेंगा हमने का DelhiBe blockchain कि अगर लेट्ट साइट पर पीछे करना है मैंनेab हिद अब इसी को अगर हम में लगाना चाह रहे थे थे वाइट इसी को को अगर आप कूई ओर रैड ड़र में लगाना चाह रहे थे पुरीं मिन लगाना चाह रहे थे घथ तो इस तरीके से आप किसी भी ब्लॉक में इमेज लगा सकते इसको ऐड़ एट्जस्स कर सकते और प्लस में टेक्ष्ट को center align कर सकते हैं, अब मैं चाहरा था text थोड़ा सा नीचे नजर आए उपर आ रहा है, तो हम justify content में, जहां पर align item में center करा है, यहां पर हम करेंगे end बहुत जादा नीचे हो गया थोड़ा उपर नजर आए तो फिर क्या करेंगे, इसकी value में आके यहां पर use करेंगे padding-bottom padding-bottom और इसको हम पास करेंगे, suppose 20 pixel नीचे से उपर हो जाए suppose 30 pixel हो जाए सही लग रहा है यहां पर इस तरीके से आप इसको move कर सकते हैं तो यह देखें, यह आपका create हो गया, किसमें नहीं वो चुके इसको padding दे रहे हैं, तो नीचे से padding लेके उपर जा रहा है, वो block है पूरा, block के अंदर यह पूरा container आ रहा है इसके अंदर ठीक है, समझ में आ गया, इस तरह किसी भी block को create करेंगे, और उसके अंदर अपनी मर्जी का image लगाएंगे और उसमें text दिखा सकते हैं